Hey guys, welcome to SSC Adda 24/7। आप सभी का स्वागत है आज के इस सेशन में। मेरा नाम है समीर सिंघल और जैसा कि आप देख रहे हैं आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं किसके बारे में। आज के सेशन में हम बात करेंगे आपके ज्योग्राफी के बारे में, यानी कि इंडियन ज्योग्राफी के बारे में हम बात करेंगे। तो गाइस सभी का स्वागत है आज के सेशन में। I hope सब अच्छे होंगे और जल्दी से एक बार जो है सेशन को सभी बच्चे क्या कर दें, एक बार शेयर कर दें और ताकि हम सेशन की शुरुआत कर सकें। ठीक है, तो सेशन की शुरुआत करते हैं। सभी का स्वागत है भाई। Hello everyone, hello, very good evening. Varsha, Priyanka, GK Sharma, Mitesh, Shivam, सभी का स्वागत है। सो गाइस शुरुआत करते हैं, ठीक है। और आज का जो सेशन है, इस सेशन में हम बात करने वाले हैं इंडियन ज्योग्राफी और साथ साथ कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो आपके इंटीरियर ऑफ the earth वगैरह के बारे में भी रहेंगे। तो मिक्स क्वेश्चन थोड़ा सा होगा ज्योग्राफी में, Mountain Rivers Dams तो होगा ही, साथ साथ अन्य चीज़ों पर भी बात करेंगे। तो एक बार सभी बच्चों से निवेदन है कि सभी बच्चे जल्दी से एक बार सेशन को शेयर करते रहें और बीच बीच में करते रहा कीजिए, ठीक है। बीच बीच में आप सब सेशन शेयर करते रहा कीजिए ताकि भाई हमारा मोटिवेशन भी बना रहे, ठीक है। बहुत कम जो है आप शेयर करते हो तो उसकी वजह से फिर बच्चे जुड़ नहीं पाते, तो बीच बीच में उसको जो है शेयर करते रहा कीजिए ताकि गाय बच्चों को पता चले। उससे पहले आपको बता दूं शुरुआत करने से पहले कि गाइज यहाँ पर जो है एक तो डेढ़ बजे मेरा सेशन है जो general studies के लिए है, एफ कैट और सी डी एस, तो यहाँ पर ज़रूर जुड़ा कीजिए। यहाँ पर हम सी डी एस और एफ कैट को ध्यान में रखते हुए पढ़ेंगे। और general studies का एक सेशन मेरा है शाम चार बजे, तो इस बैच में आप ज़रूर जुड़िए। यहाँ पर हम बात करेंगे किसके बारे में, यहाँ पर हम बात करेंगे SSC, CGL, CPO, CHSL और अन्य आपके एसएससी एग्जाम से संबंधित, ठीक है। चलिए तो शुरुआत करते हैं आगे। और बिल्कुल Y203 code पर 77% डिस्काउंट है, तो आप कोई भी स्टडी मटेरियल खरीदते हैं so you should use Y203। पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, आ, कह रहा है कि भाई जापान की मदद से पूरी हुई पैथन या जायकवाड़ी हाइड्रो इलेक्ट्रॉनिक परियोजना किस नदी पर है? भाई the Python Paithan Jayakwadi hydro electric project completed with the help of Japan is on which river? ये कौन सी नदी पर पाया जाता है? ये एक बांध है, तो इसके बारे में ये बात आपसे पूछ रहा है, ठीक है। और बिल्कुल भाई सभी का स्वागत है, सभी को very good evening. Rupa, Sneha, Ekta, Anjana, आ, सभी का स्वागत है भाई। तो जल्दी से इस क्वेश्चन के बारे में बताइए, ये क्वेश्चन भी देखते रहिए साथ साथ। और बिल्कुल प्रियंका ने जैसा कहा भाई सेशन तो शेयर करते रहिए। And Honey Gangwar, very thank you for being in the session, good evening, very very good evening. तो आज आपको मिल गया आखिरकार सेशन, ठीक है, आज आपको लेट नहीं हुआ, चलिए बहुत अच्छा है। तो ओके, चलो बच्चों ने आंसर देने शुरू करे। स्नेहा ने कहा गंगा, ओके चलिए बात करते हैं, जल्दी से बताइए बाकी बच्चे भी और आंसर्स अपने।
नेहा मित्तल ने कहा है गोदावरी होगा। मयंक यादव वेरी गुड इवनिंग। नेहा मित्तल ने आंसर दिया है गोदावरी होगा। बाकी बच्चे भी आंसर दीजिए भाई जल्दी जल्दी। और चलिए भाई गिल्लू स्वागत है। तेजश्री भुजड़े भूजड़े ने कहा है गंगा। ओके देखिए जायकवाड़ी, जायकवाड़ी जो है गाइस ये एक आपका क्या है, डिस्ट्रिक्ट है, और ये आपका कहाँ पे पड़ता है, ये आपका पड़ता है महाराष्ट्र। ठीक है, कहाँ पे पड़ता है, महाराष्ट्र। अब अगर आपको ये बात पता होगी तो आपको ये पता होना चाहिए कि कावेरी के बारे में बात करें तो ये कर्नाटक से उत्पन्न होती है, नर्मदा के बारे में बात करें तो ये मध्य प्रदेश से उत्पन्न होती है, गंगा के बारे में बात करें तो ये आपके उत्तराखंड में आ जाती है। उसके बाद गोदावरी, गोदावरी आपकी आती है महाराष्ट्र, और इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा आपका, गोदावरी। गोदावरी जो है ये सेकंड लार्जेस्ट रिवर है। क्या है ये, सेकंड लॉन्गेस्ट और लार्जेस्ट रिवर ऑफ इंडिया। ये भारत की दूसरी सबसे बड़ी नदी है। उसके बाद दूसरी बात करते हैं गोदावरी के बारे में, तो इसको वृद्ध गंगा के नाम से भी जाना जाता है। क्या कहते हैं इसको, वृद्ध गंगा या फिर दक्षिणी गंगा, दक्षिणी गंगा या फिर वृद्ध गंगा के नाम से इसको जाना जाता है। ये बात आप सबको पता है। इसके बाद गोदावरी की जो उत्पत्ति होती है ये होती है आपके नासिक से। कहाँ से होती है, नासिक महाराष्ट्र से उसकी उत्पत्ति होती है। और महाराष्ट्र में इसी नदी पर एक बांध पाया जाता है जिसका नाम है जायकवादी बांध। तो जायकवादी बांध जो है आपका, जायकवाड़ी बांध, ये आपका गोदावरी नदी पर है। बाकी नदियों पर बात करें तो गंगा की भागीरथी पर आपका एक बांध पड़ता है जिसका नाम है टिहरी बांध। कावेरी पर बात करें तो कावेरी पर पाया जाता है शिव समुद्रम बांध, एक बांध है जिसका नाम है शिव समुद्रम बांध। और नर्मदा पर आपका पाया जाता है आपका सरदार सरोवर बांध, जो आपका पड़ता है कहाँ पे, गुजरात में। कहाँ पे पड़ता है, गुजरात में पड़ता है। ठीक है, और बिल्कुल with the help of Japan, बिल्कुल ये जापान की मदद से बनाया गया है, यानी इसका मतलब ये है कि जापान ने इस बांध को बनाने में भारत की सहायता करी थी। और ये बांध कब बनकर तैयार हुआ था, 1976 में। लाल बहादुर शास्त्री ने इसकी नींव रखी थी 1965 में, और 1976 में इसका इनॉग्रेशन किया था इंदिरा गांधी ने इसका इनॉग्रेशन किया था। एक और बात ध्यान रखिएगा, ये जो जायकवाड़ी बांध है, बांध के पीछे एक रिजर्वायर भी बनता है। बांध के पीछे क्या बनता है, रिजर्वायर। रिजर्वायर को हिंदी में क्या कहते हैं, जलाशय। तो एक जलाशय भी बनता है, और ये जो जलाशय यहाँ पे बनता है इसका नाम क्या है, इसका नाम है गाइस नाथ सागर। इसका नाम क्या है, नाथ सागर। तो नाथ सागर रिजर्वायर बनता है किस पर, नाथ सागर रिजर्वायर बनता है आपके जायकवाड़ी बांध पर। इसको भी आप सब ध्यान रखिएगा। क्लियर है यहां तक की बात? चलिए, और बिल्कुल सही यहाँ पे बताया मितेश ने, गोदावरी की जो लंबाई 1465 किलोमीटर, बिल्कुल सही। बूढ़ी गंगा या दक्षिणी गंगा कहते हैं। एक और बात यहाँ पे ध्यान रखिएगा, अगर वो आपसे पूछेगा the Ganga of South India, क्या पूछेगा, the Ganga of South India, तो आपका आंसर चेंज हो जाएगा। मैंने क्या बोला, मैंने बोला दक्षिणी गंगा, ठीक है, तो दक्षिणी गंगा है तो गोदावरी आंसर बिल्कुल सही। लेकिन वो पूछेगा गंगा ऑफ साउथ इंडिया, यानी दक्षिण भारत की गंगा किसको कहते हैं, तब आपका आंसर आ जाएगा कावेरी। किसको कहते हैं, कावेरी को कहते हैं। इस बात को भी आप सब ध्यान रखिएगा।
क्लियर है बात सभी को? ठीक है, चलिए <clears throat> ओके जयंत, अब ध्यान रखूंगा मैं थोड़ा सा, अब जो है इंक्रीज करके बोलूंगा। आप अगले क्वेश्चन का जवाब दीजिए। The pass located at the southern end of the Nilgiri Hills in South India is called. दक्षिण भारत में नीलगिरी पहाड़ियों के दक्षिणी छोर पर स्थित दर्रे को क्या कहा जाता है? ऑप्शंस हैं पालघाट, दूसरा है भौरघाट, तीसरा है तालघाट या फिर चौथा है बोलन। जल्दी से इसका आंसर बताने की कोशिश कीजिए। देखिए बोलन, बोलन जो पड़ता है ये आपका पड़ता है बलूचिस्तान। ये आपका कहां पे पड़ता है? पाकिस्तान के बलूचिस्तान में ये पाया जाता है। तो ये तो खत्म हो गया ये वाला ऑप्शन, ठीक है। इसके बाद थालघाट और भोरघाट, ये दोनों आपके कहां पर पड़ते हैं? महाराष्ट्र में। ये आपके कहां पर पड़ते हैं? महाराष्ट्र में। और पालघाट आपका कहां पे पड़ता है? ये पड़ता है आपका केरला। कहां पे पड़ता है? केरला। इसको पालाकड़ भी कहते हैं, वहां की स्थानीय भाषा में पालाकड़ नाम का एक डिस्ट्रिक्ट है, तो वहां पर ये पालघाट गैप पड़ता है। ये पालघाट गैप जो है, ये आप ये मान के चलिए ये वेस्टर्न घाट में पालघाट गैप पड़ता है, और ये पालघाट गैप आपके तमिलनाडु और उसके साथ साथ आपके केरला को अलग करता है, ठीक है। तो केरला और तमिलनाडु को अलग करता है, क्या नाम है इसका? पालघाट। और पालघाट गैप आपका दक्षिण में पड़ता है केरला में, तो उसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? पालघाट इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि ए ऑप्शन। जो बच्चे यहाँ पर सी कह रहे हैं, रेहान रेहान जो भी हैं, ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या होगा बच्चे? पालघाट होगा, थालघाट नहीं होगा। थालघाट और भोरघाट कहाँ पे पड़ता है? ये पड़ता है आपका महाराष्ट्र में, ठीक है। और नीलगिरी जो है, नीलगिरी हिल्स के दक्षिण में ये पाया जाएगा, तो पालघाट इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन बताइए। The principal copper deposit of India lies in which of the following places? भाई भारत के प्रमुख तांबे जमा निम्नलिखित स्थानों में से किस स्थान पर आते हैं? ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पे हिंदी में थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है। वो ये पूछ रहा है कि भारत में जो कॉपर, जो यहाँ पर तांबे का जो अवसाद है, ठीक है, तांबे की जो डिपोजिशन है वो भारत में कहां पर पाई जाती है सबसे ज्यादा? ऑप्शंस हैं Hazaribagh and Singhbhum in Bihar, Khetri and Daribo areas of Rajasthan, Anantapur in Andhra Pradesh या Shivaliks in Uttar Pradesh and in Karnataka. तो यहां पर ये किसके बारे में पूछ रहा है? यहां पर ये पूछ रहा है आपसे कॉपर डिपोजिशन के बारे में। आ, बच्चे तेजश्री, जो नीलगिरी होता है, नीलगिरी पर्वत श्रृंखला आपकी कहां पर पड़ती है? ये पड़ती है आपकी कर्नाटक और तमिलनाडु। तो उसने क्या कहा? उसके दक्षिण में, है ना। तो ये जो आएगा ना, अगर उसके एरिया को देखोगे तो उससे थोड़ा दक्षिण में पड़ेगा, तो इस वजह से यहाँ पे ये क्वेश्चन बना, ठीक है। ओके, तो जैसा मैंने सोचा था बच्चे वैसा ही आंसर दे रहे हैं, लेकिन प्रियंका ने आ, जो आंसर दिया प्रियंका ने आंसर दिया है ए ऑप्शन, ओके। रेहान ने आंसर दिया है आपका बी ऑप्शन। आ, उसके अलावा जो है आ, बाकी बच्चों ने यहाँ पर आंसर जो है B option, B option, B option, जैसा मैंने सोचा था वही आंसर दिया है। इसका सही आंसर क्या होगा आपका? A option. देखिए याद रखिएगा, the principle of copper deposition, Bharat में सबसे ज्यादा जो कॉपर डिपोजिशन है बच्चों, ये आपका कहाँ पे पड़ता है? हजारीबाग एंड सिंहभूम इन बिहार, ठीक है। इसका सबसे ज्यादा डिपोजिशन यहाँ पे पाया जाता है। जो आप ये खेतरी की बात कर रहे हो ना, खेतरी और राजस्थान की जो बात आप सुन के आए हो, यहाँ पर आपकी जो है माइंस, क्या है आपकी खदानें, ठीक है। खदानों की बात सही है, खदानों पे यहाँ पे आती है, लेकिन जो कॉपर बेल्ट का पूरा डिपोजिशन है वो आपका हजारीबाग और सिंहभूम में पाया जाता है इन बिहार। तो इसका सही आंसर क्या होगा आपका? ए ऑप्शन, ठीक है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा, नॉट द बी ऑप्शन, ठीक है। अगला बताइए, the Salal project is on the river. भाई सलाल परियोजना कौन सी नदी पर है? रावी, झेलम, सतलज या चेनाब? ये जो चारों नदियां हैं ये आपको पता ही होगा, और इनके अलावा एक और नदी जो आती है, ठीक है, ये सारी नदियां ब्यास, इनके अलावा एक और नदी आती है ब्यास। ये सारी नदियां जो हैं किसकी सहायक नदियां बन जाती हैं? ये सहायक नदियां बन जाती हैं आपकी सिंधु नदी की, यानी ये उत्तर भारत की परमानेंट रिवर्स में आती हैं। तो पूछ क्या रहा है कि सलाल परियोजना किस पर बनती है? रूप कुम, रूपा कुमारी, माइंस जो हैं आपकी, खदानें जो हैं वो आपकी खेतरी राजस्थान में पाई जाएगी, ठीक है। लेकिन जो पूरी की पूरी एक कॉपर की जो डिपोजिशन की बेल्ट है ये मेनली आपकी कहाँ पे पड़ती है? ये पड़ती है आपकी सिंहभूम और उसके अलावा बिहार में, ठीक है, सिंहभूम और हजारीबाग में बिहार में पड़ती है, ठीक है। चलिए, और यहाँ पे बच्चों ने जवाब दिया, रेहान ने, वाणी ने, और श्रीकांत मंडल ने, वर्षा ने, और सभी बच्चों ने जवाब दिया। सलाल के बारे में बताया कि सलाल कौन से पर पड़ता है, यहाँ पर ये पड़ता है बच्चों। इसका सही आंसर क्या होगा आपका? चेनाब। जो बच्चे झेलम कह रहे थे, इसका सही आंसर क्या होगा? चेनाब। इसका सही आंसर क्या होगा? चेनाब होगा। झेलम वालों मान जाओ बात को, ठीक है। तो सलाल प्रोजेक्ट जो है वो चेनाब नदी पर है, और ये कहाँ पर पड़ता है आपका? ये पड़ता है आपका जम्मू कश्मीर। कहाँ पर पड़ता है आपका? जम्मू कश्मीर में पड़ता है, ठीक है। दूसरी चीज है कि ये जो सतलज नदी है, सतलज नदी पर आपका पड़ता है कौन सा? भाखड़ा नांगल। कौन सा पड़ता है? भाखड़ा नांगल। और भाखड़ा नांगल में भाखड़ा पड़ता है हिमाचल में और नांगल पड़ता है आपका पंजाब में, और दोनों के बीच में एक रिजर्वायर, एक जलाशय पाया जाता है जिसका नाम है आपका गोविंद सागर। इसका नाम क्या है? गोविंद सागर। तो चेनाब नदी पर है आपका सलाल प्रोजेक्ट, बिल्कुल ऑल आउट हो गए यहाँ पे। और इसके बाद आगे बात करते हैं रावी के बारे में। तो रावी पर एक बांध पाया जाता है जिसका नाम है रंजीत सागर।
आपसे रंजीत सागर पूछ सकता है, याद रखिएगा रंजीत सागर बांध कौन सी नदी पर पड़ता है? रावी नदी पर पड़ेगा। और झेलम के बारे में एक क्वेश्चन वो ये पूछ सकता है कि जो झेलम नदी है, झेलम नदी की उत्पत्ति कहाँ से होती है? तो याद रखिएगा इसकी उत्पत्ति होती है वेरीनाग स्प्रिंग से। किससे होती है इसकी उत्पत्ति? वेरीनाग स्प्रिंग से उत्पत्ति होती है, यानी वेरीनाग नाम की एक झील है जो आपकी कहाँ पे पड़ती है? जम्मू कश्मीर में। तो वहां से किसकी उत्पत्ति होती है? झेलम नदी की। रावी नदी की उत्पत्ति आपकी हिमाचल प्रदेश। सतलज की उत्पत्ति कहाँ से होती है? मानसरोवर। कहाँ से होती है भाई? मानसरोवर से आपकी सतलज की उत्पत्ति होती है। और चेनाब की बात करें तो चेनाब आती है आपके जम्मू से। ये कहाँ से आती है? जम्मू से आती है। इन चीजों की आप सब ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए बिल्कुल सही रूपा, गोविंद बल्लभ पंत जो है वो आपका यूपी में, वो आपका रिहांद बांध पर पाया जाता है और वो सोन नदी पर बना हुआ है, सोनभद्र में पड़ता है, यूपी के सोनभद्र में, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला बात करते हैं, अगली बात करते हैं, the only zone in the country that produces the gold is also rich in iron is. भाई भारत का एकमात्र क्षेत्र ऐसा जहां पर सोने का उत्पादन भी होता है। ऑप्शंस हैं नॉर्थ ईस्टर्न जोन और जो सोने के साथ साथ लोहे के उत्पादन में भी समक्ष है, और तो इसमें आता है आपका नॉर्थ ईस्टर्न जोन यानी कि उत्तर पूर्वी क्षेत्र, उत्तर पश्चिमी क्षेत्र, दक्षिणी क्षेत्र या उपयुक्त में से कोई नहीं, यानी कि नन ऑफ द अबव। जल्दी से बताइए। और साथ साथ भाई सेशन को शेयर करते रहिए सभी बच्चे, ठीक है, जितने भी बच्चे मेरे साथ बने हुए हैं सेशन को शेयर भी करते रहिए। और हनी गैंगवार ने आंसर दिया है सी होगा, आ, यानी कि सदर्न जोन। ओके बिल्कुल सही, प्रियंका ने जवाब दिया north west, okay north west कहा अंजलि आरव ने, ओके तेजश्री ने कहा ए होगा यानी कि नॉर्थ ईस्टर्न, वो चले गए हैं मतलब कहाँ पे, असम वगैरह वाले इलाके में, ठीक है। चलिए बच्चों देखिए, आप एक बात जान लीजिए कि आपको अगर पता हो, ये हमारा अगर भारत है, ठीक है, मान लो ये हमारा भारत है और यहाँ पे पड़ता है आपका कर्नाटक। कर्नाटक में आपकी एक तो आपकी क्या पाई जाती है, केजीएफ पाई जाती है, यानी कोलार गोल्डफील्ड पाई जाती है, ठीक है। ये रॉकी भाई में मत चले जाना, कोलार गोल्डफील्ड जो है वहाँ की माइन है जिसमें सोना पाया जाता है। इसके अलावा दूसरा यहाँ पे क्या पाया जाता है, रेड सॉइल पाई जाती है। रेड सॉइल पाई जाती है यानी ये दक्कन पठार है, यानी यहाँ पे लोहे के तत्व भी काफी मात्रा में मिल जाएंगे। तो ये जो है जगह कौन सी है, कर्नाटक। और कर्नाटक कौन से एरिया में पड़ता है, ना तो नॉर्थ ईस्ट ना नॉर्थ वेस्ट, ये कहाँ पे पड़ता है, दक्षिणी क्षेत्र में पड़ता है, यानी कि सदर्न जोन में। तो भारत में सबसे ज्यादा कर्नाटक में पाया जाता है, सबसे ज्यादा कहाँ पे पाया जाता है, कर्नाटक में। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका, कर्नाटक हो जाएगा, दक्षिणी क्षेत्र। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये कुछ आपके इंपॉर्टेंट मिनरल्स हैं, तो इसकी एक पूरी ये लिस्ट है, तो आप जो है इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। मैं आपको एक बार यहाँ पे मौका देता हूँ कि आप इसका स्क्रीनशॉट लें, मैं एक बार यहाँ से हट जाता हूँ, ठीक है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसका स्क्रीनशॉट आई होप सबको ये दिख रहा होगा।
और मैं पाँच से दस सेकंड देता हूँ आप लोगों को कि आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। इसमें सभी मिनरल्स को कवर किया गया है कि कौन कौन से मिनरल्स कहाँ कहाँ पर पाए जाते हैं, ठीक है। तो इसको आप देख सकते हो यहाँ पे, तो इसको देख लीजिएगा और फिर अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, ठीक है। चलिए, और ये आ गया मैं वापस, और अगला क्वेश्चन आ गया आप लोगों के सामने। अगला क्वेश्चन है the refineries are Mathura, Digboi and Panipat are set up by. भाई रिफाइनरी जो है मथुरा, दिग्बोई और पानीपत की, वो किसके द्वारा बनाई गई हैं या किसके अंतर्गत आती हैं? तो ऑप्शंस हैं इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन, और दूसरा था आपका Hindustan petroleum corporation, Bharat petroleum corporation, या फिर crude distillation unit of Madras refineries limited. जल्दी से बताइए। <clears throat> ओके, जयंत ने आंसर दिया ए, यानी कि आपका Indian oil corporation. Okay, GK Sharma ने आंसर दिया ए ऑप्शन, यानी कि इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन। ओके, तो इसका सही आंसर क्या होगा गाइस? इसका सही आंसर होगा आपका इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन। मथुरा के बारे में बात करें तो मथुरा की जो रिफाइनरी है इसके इसको कब बनाया गया? 1972। दिग्बोई रिफाइनरी के बारे में बात करें तो ये आपकी सबसे पुरानी रिफाइनरी है, असम में पड़ती है, आप सबको पता ही होगा। 1901 में इसकी उत्पत्ति हुई। और पानीपत रिफाइनरी आपकी बनी 1998 में। और ये तीनों किसके अंतर्गत आती हैं? ये आती हैं आपके इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन के अंतर्गत आती हैं। इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन का जो हेडक्वार्टर आपका पड़ेगा वो पड़ेगा आपका दिल्ली में, ठीक है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। Which of the following has the potential for harnessing of the tidal energy in India? भाई भारत में निम्नलिखित में से किसमें भारत में ज्वारीय ऊर्जा के दोहन की क्षमता है? ऑप्शंस हैं Gulf of Cambay, Gulf of Mannar, आ, उसके अलावा ब्लैक वाटर्स ऑफ केरला या फिर चिल्का लेक। टाइडल एनर्जी पता है ना, टाइडल एनर्जी किसको कहते हैं? टाइडल एनर्जी वो एनर्जी होती है कि जब आपकी ज्वार भाटा आती है, जब पानी का स्तर बढ़ता है तो उस स्तर का इस्तेमाल किया जाता है एनर्जी के रिलीज के लिए, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए। तो उसको हम क्या कहते हैं? उसको कहते हैं टाइडल एनर्जी, जब ज्वार भाटा आती है। तो अगर आपको ये पता होगा कि भारत में सबसे ऊंची ज्वार भाटा कहाँ पे आती है तो आप इसका आंसर बहुत ही आसानी से दे पाओगे। ओके, तो यहाँ पर शशि यादव ने कहा ए होगा, यानी गल्फ ऑफ काम्बे होगा, और तेज तेजश्री ने कहा ए होगा, कृष्ण कुमार ने कहा बी होगा, यानी गल्फ ऑफ मनार। ओके, वर्षा ने कहा बी होगा। बच्चों याद रखो, यहाँ पर आपकी जो टाइडल एनर्जी है, हमेशा याद रखना भारत में जो टाइडल एनर्जी यानी कि ज्वार भाटा, आप सब कुछ भूल जाओ, टाइडल एनर्जी भी भूल जाओ, आप ये याद रखो बस कि अगर भारत की बात हो रही है, भारत में सबसे ऊंचे ज्वार यानी सबसे ऊंची ज्वार भाटा कहां पर आता है? वो आता है आपका गल्फ ऑफ काम्बे। कहां पर आता है? गल्फ ऑफ काम्बे में आता है। तो गल्फ ऑफ काम्बे में अगर सबसे ऊंची ज्वार आती है तो भाई टाइडल एनर्जी भी सबसे ज्यादा वहीं पर बनेगी। तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? Gulf of Cambay. अगर वो आपसे पूछे कि विश्व में विश्व में सबसे ऊंची ज्वार कहां पर आती है? तो याद रखिएगा ये आती है आपकी बे ऑफ फंडी। कहां पर आती है? Bay of Fundy. Bay of Fundy आपकी पड़ती है कनाडा में। कहां पे पड़ती है? कनाडा में फंडी की खाड़ी। फंडी की खाड़ी में विश्व की सबसे ऊंची ज्वार आती है और टाइडल एनर्जी की उत्पत्ति भी कनाडा में सबसे ज्यादा होती है। इसके बाद अगर बात करें तो आपकी बात आ जाती है भारत में किसके बारे में? भारत में बात आ जाती है थर्मल पावर के बारे में, ठीक है। थर्मल पावर भारत में जो होता है सबसे ज्यादा यूज किया जाने वाली एनर्जी फॉर्म है थर्मल पावर, यानी कि कोयले से बनी एनर्जी। और भारत में सबसे ज्यादा जो थर्मल पावर है ये कहां पे बनती है? ये बनती है आपकी विंध्याचल थर्मल पावर प्लांट। कहां पर बनता है? Vindhyachal thermal power plant. और ये आपका कहां पर पड़ता है? ये आपका पड़ता है मध्य प्रदेश, सिंगरौली मध्य प्रदेश। कहां पे पड़ता है? सिंगरौली मध्य प्रदेश में। तो भारत में सबसे ज्यादा tidal energy gulf of Cambay, Bharat में सबसे ज्यादा थर्मल पावर ये कहां पर बनती है? आपकी विंध्याचल थर्मल पावर प्लांट। कहां पे पड़ता है ये? मध्य प्रदेश में। विश्व में कहां पर पाई जाती है सबसे ऊंची ज्वार? वो पाई जाती है गल्फ ऑफ फंडी में, और सॉरी बे ऑफ फंडी में। और ये आपकी कहां पर पड़ती है? कनाडा में पड़ती है। इस बात को भी आप सब ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। The year dash is called a great divide in the demographic history of India. भाई उन्नीस वर्ष डैश को भारत के जनसंख्यीय इतिहास में एक महान विभाजन कहा जाता है। ऑप्शंस हैं 1901, 1911, 1921 और 1931। अगर आप थोड़े से भी करंटली एक्टिव हैं तो ये क्वेश्चन आपने जरूर सुना होगा, क्योंकि जब से ये कोविड 19 शुरू हुआ है तब से ही 1918 की बात बहुत बार हमारे सामने आई है। और अगर 1918 की बात आपने सुनी होगी तो उस समय का आपने फेमाइन भी सुना होगा, और फेमाइन सुना होगा तो आपको पता भी होगा कि भारत में किस स्तर पर जो है वहां पर मौतें हुई थी लोगों की, करोड़ों लोग भारत में मारे गए थे, जिसकी वजह से ग्रेट डिवाइड का ईयर, ग्रेट डिवाइड का वर्ष किसको कहा जाता है? और बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया आंसर कृष्ण कुमार ने आंसर दिया, प्रियंका ने आंसर दिया, जयंत बर्मन ने कहा 1901 और ज्यादातर बच्चों ने कहा 1921। तो इसका सही आंसर क्या होगा आपका? 1921। आपको मैं बता दूं कि 1918 में एक तो आपका आया था स्पेनिश फ्लू, जो आपका 1918 में आया था और 1919 में ये खत्म हुआ था। और इसके अलावा अगर बात करें तो यहाँ पर फेमाइन भी आया था, भारत में काफी बड़ा सूखा भी पड़ा था, ठीक है। तो आपको पता भी होगा 1918 में खेड़ा आंदोलन हुआ था, जब आपका फेमाइन आया था और उसके बावजूद खेड़ा में जो है अंग्रेजों ने क्या बढ़ा दिया था, इंक्रीज कर दिया था टैक्स को, कर को इंक्रीज कर दिया था। तो उस समय में फेमाइन की वजह से और स्पेनिश फ्लू की वजह से काफी बड़े पैमाने पर भारत में मृत्यु हुई थी। और पहली बार ऐसा हुआ था कि 1911 के मुकाबले 1921 में जो आपकी टोटल पॉपुलेशन थी वो क्या हुई थी, डिक्रीज हुई थी, यानी नेगेटिव में गई थी। तो इसलिए 1921 जो है उस ईयर को क्या कहा जाता है? उस ईयर को कहा जाता है the year of great divide कहा जाता है। बात समझ में आई? Due to the demographic history of India. तो इस बात को आप सब बच्चे यहाँ पर ध्यान रखिएगा। इसका सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? 1921। अगले क्वेश्चन का जवाब दीजिए। Three important rivers of the Indian subcontinent have their sources near the Mansarovar Lake in the Greater Himalaya. These rivers are. भारतीय उपमहाद्वीप की तीन महत्वपूर्ण नदियां के स्रोत महान हिमालय में मानसरोवर झील के पास हैं। ये नदियां हैं, ऑप्शंस हैं सिंधु नदी, झेलम नदी, सतलज नदी, ब्रह्मपुत्र, सतलज, यमुना, ब्रह्मपुत्र, इंडस या सतलज, या फिर झेलम, सतलज और यमुना। जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। बिल्कुल यहाँ पे बच्चे जल्दी से जवाब दीजिए अगले क्वेश्चन का, और साथ साथ सेशन को लाइक करते रहना भाई। जितने भी बच्चे जुड़े हैं और सेशन पसंद आ रहा है तो सेशन को लाइक करते रहिएगा, उस बारे में वेट मत किया कीजिए कि मैं कहूंगा और फिर करेंगे, ठीक है ना, वो चीज तो आपकी चलती रहनी चाहिए। ओके, यहाँ पे बच्चों ने जवाब दिया सी ऑप्शन, तेजस्वी ने कहा बी होगा, ओके यमुना बता रही हैं। ओके बच्चों इसका सही आंसर आपका क्या होगा? सी ऑप्शन होगा, ब्रह्मा, ब्रह्मपुत्र, इंडस एंड सतलज, ठीक है। यहाँ पे देखो अगर आप देख पा रहे होंगे ये भारत का हमारा मैप है, ठीक है। ये यहाँ पर आपका आ जाता है नेपाल और ये इस तरह से आपका ये आगे चला जाता है इस तरह से, और ये आ जाता है भाई हमारे भारत का ताज। ये क्या आ जाता है? ये आ जाता है हमारे भारत का ताज। तो यहाँ इस जगह पर आपके दो तल पड़ते हैं। ये जो आपका कैलाश, ये आपके ट्रांस हिमालय का एक हिस्सा होता है। यहाँ पे आपका कौन सा हिमालय पाया जाता है? ट्रांस हिमालय। और ट्रांस हिमालय का यहाँ पे एक भाग पड़ता है जिसको हम कहते हैं कैलाश रेंज। कौन सी रेंज पाई जाती है? कैलाश रेंज पाई जाती है। कैलाश रेंज में कैलाश पर्वत के तल पर दो तल पाए जाते हैं, एक पाया जाता है मानसरोवर और एक पाया जाता है राक्षस तल। मानसरोवर झील से आपकी तीन नदियां निकलती हैं, एक निकलती है सिंधु नदी, एक निकलती है आपकी सतलज और एक निकल जाती है आपकी ब्रह्मपुत्र, ठीक है। तो ये तीनों नदियां आपकी किससे निकलती हैं? मानसरोवर झील से निकलती हैं, जो आपकी कहां पर पाई जाती है? कैलाश पर्वत के तल पर पाया जाता है। इसको आप ध्यान रखिएगा। और ये किसका हिस्सा है? कैलाश रेंज का, ट्रांस हिमालय का ये हिस्सा होता है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। तो कौन कौन सी नदियां हैं गाइस? तीन नदियां हैं, ब्रह्मपुत्र, सिंधु और सतलज नदी, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन हो जाएगा बच्चे, बी नहीं सी होगा, ठीक है। बाकी जो झेलम, और झेलम के बारे में तो मैंने आपको बताया, झेलम कहां से आती है? ये आती है वेरीनाग से। कहां से आती है? वेरीनाग से। यमुना आती है आपकी बद्रीनाथ से। कहां से आती है? बद्रीनाथ से आती है, ठीक है। ये बात भी आप सबको पता होगी। आ, और इस सॉरी यमुनोत्री से, बद्रीनाथ बोल गया मैं, सॉरी बद्रीनाथ से नहीं, यमुनोत्री से आती है, ठीक है। कहां से आती है? यमुनोत्री से आती है। और इसके अलावा जो है बाकी नदियां मैंने आपको बता दी। चलिए अगला है भाई the oldest rocks in India are reported from. भाई भारत में सबसे पुरानी चट्टानों को सूचित किया जाता है, कौन सी है निम्नलिखित में से? धरवर क्षेत्र की चट्टानें जो कर्नाटक में पड़ती हैं, अरावली क्षेत्र की चट्टानें जो राजस्थान में पड़ती हैं, विंध्या रेंज जो मध्य प्रदेश में पड़ती है, या शिवालिक रेंज जो आपकी पंजाब में पड़ती है। इसका आंसर दीजिए। बिल्कुल सही, सतलज तो मैंने आपको बताई थी कि वो आपको मानसरोवर से निकलती है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन का जवाब भी दे दीजिए अब सभी बच्चे। The oldest rocks in India are reported from Dharwar region in Karnataka, Aravalli range in Rajasthan, Vindhya range in Madhya Pradesh या शिवालिक रेंज इन पंजाब। देखो आपको पता होगा कि भारत में जो सबसे पुरानी चट्टानें पाई गई हैं वो कौन सी पाई गई हैं? धरवर। और ये जो धरवर चट्टाने हैं इनके बारे में आपको थोड़ा सा मैं बताता हूँ कि धरवर चट्टाने जो हैं ये मुख्य रूप से आपकी किसका हिस्सा होती हैं? ये आपके पठारी क्षेत्र का हिस्सा होती है, प्लेट्यू का हिस्सा होती है। और ये आपकी कहाँ कहाँ पे पड़ती है? ये आपकी पड़ती है पूरे राजस्थान में। उसके अलावा आपका जो है ये दक्कन पठार, जो पूरा दक्कन पठार आपका होता है वहां पे ये पड़ती है। छोटा नागपुर पठार, छोटा नागपुर पठार भी इसी का बना होता है। तो इसका सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? धरवर रीजन, ठीक है। इसका सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, धरवर रीजन। भाई बच्चों यहाँ पे मैंने पर्वत श्रृंखला नहीं पूछी, क्वेश्चन को पढ़ लो। ओल्डेस्ट रॉक्स, रॉक्स पूछ रहा है, पर्वत श्रृंखला नहीं पूछ रहा, माउंटेन नहीं पूछी उसने। उसने क्या पूछी है? चट्टान। चट्टान सबसे पुरानी कौन सी है भारत में? वो है धरवर रीजन, ठीक है। धरवर रीजन सबसे पुरानी चट्टान है और ये आपकी कहाँ पे पड़ती है? ये आपकी दक्कन में, उसके साथ साथ राजस्थान में भी पड़ती है और आपके छोटा नागपुर पठार में भी ये पाई जाती है। छोटा नागपुर पठार के बारे में एक और बात आपको बता दूं कि छोटा नागपुर पठार को भारत का क्या कहा जाता है? इसको इंडिया का रूर कहा जाता है। इसको क्या कहा जाता है? इंडिया का रूर कहा जाता है। एक्चुअली रूर जो है ये एक सिटी है, कहाँ पे? जर्मनी में। कहाँ पे है? जर्मनी में एक रूर नाम की नदी है, उसके किनारे जो शहर बसा है, जो इलाका है, वहां पर विश्व का सबसे ज्यादा खनिज पाया जाता है। और इसी तरह से भारत में जो खनिज का जो रूर कहा जाता है, भारत का रूर किसको कहा जाता है? वो कहा जाता है छोटा नागपुर को कहा जाता है। तो इस बात को भी आप सब यहाँ पे ध्यान रखिएगा। तो इसका सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा। बाकी रूर वाली बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला है, which atomic power station in India is built completely indigenously? Bharat में कौन सा परमाणु बिजली घर पूरी तरह से स्वदेशी होकर बनाया गया है? ऑप्शंस हैं कलपाकम, नरोरा, रावत भाटा या तारापुर। जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। ऑप्शंस आपके सामने हैं और इन सभी ऑप्शंस का इस्तेमाल करके जल्दी से मुझे बताने की कोशिश कीजिए कि कहां से जो है भारत का एक ऐसा पावर प्रोजेक्ट, एक ऐसा एटॉमिक पावर स्टेशन बनाया गया है जो पूरी तरह से स्वदेशी है। कलपाकम, नारोरा, रावत भाटा, तारापुर। तारापुर, सॉरी यहाँ पे तारापुर होना चाहिए, ये तारापुर। और ये तारापुर आपका पड़ता है महाराष्ट्र में, कहाँ पे पड़ता है? महाराष्ट्र, और ये यूएसए की मदद से बनाया गया है। रावत भाटा जो है आपका पड़ता है राजस्थान, ये कहाँ पे पड़ता है? राजस्थान, और ये जो है आपका फ्रांस की मदद से इसको बनाया गया है। नरोरा आपका पड़ता है बुलंदशहर यानी कि यूपी में, ठीक है, ये बुलंदशहर यूपी में पड़ता है और ये रशिया की मदद से। और कलपाकम के बारे में बात करें तो ये आपका इंडिजीनियसली बना हुआ है और ये आपका कहाँ पे पड़ता है? ये आपका पड़ता है तमिलनाडु में। कहाँ पे पड़ता है ये? तमिलनाडु में आपका कलपाकम नाम का एक टाउन है, वहां पे कलपाकम एटॉमिक पावर प्लांट आपका पाया जाता है, जिसको हम मद्रास एटॉमिक पावर स्टेशन भी कहते हैं। इसको हम क्या नाम से जानते हैं? मद्रास एटॉमिक पावर स्टेशन के नाम से भी इसको हम जानते हैं। तो ये बात भी ध्यान रखिएगा। तो इसका सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन यानी कि कलपाकम। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका इंटीरियर स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ से संबंधित है और इसके बारे में बताइए पृथ्वी की आंतरिक भाग में क्या होता है। ऑप्शंस हैं temperature rise with the increasing depth, उसके बाद temperature falls with the increasing depth, pressure falls with the increasing depth, या फिर both temperature and pressure falls with the increasing depth. भाई ऑप्शंस आपके सामने है, जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए कि जब आप पृथ्वी के अंदर जाना शुरू करोगे तो क्या चीज में परिवर्तन होगा? क्या उसका टेम्परेचर बढ़ेगा गहराई के साथ, टेम्परेचर घटेगा गहराई के साथ, प्रेशर यानी कि दबाव जो है वो घटेगा गहराई के साथ, या टेम्परेचर और प्रेशर यानी दबाव और ताप दोनों घटेंगे गहराई के साथ? जल्दी से बताइए। <clears throat> ओके, बच्चों ने कहा डी होगा, मनीषा ने कहा बी होगा, मनीषा यादव ने कहा बी होगा, temperature falls with the increasing of depth. Honey Gangwar ने आंसर दिया है ए होगा, राहुल गौतम ने कहा है ए होगा, ओके, जितेंद्र कुशवाहा ने कहा है ए होगा, और बिल्कुल सही जवाब यहाँ पे जो होगा आ, ओके कृष्ण कुमार तिवारी नेहा, चलिए आशुपाल, बहुत अच्छे गाइस। इसका सही आंसर गाइस क्या होगा आपका? टेम्परेचर इंक्रीज करेगा। देखो ध्यान से समझो, मान लो ये तुम्हारी धरती है, ठीक है, और तुम धरती के जो है भैया तुम अंदर जा रहे हो, ठीक है, अंदर जा रहे हो तो पहली बात ध्यान रखो कि यहाँ पर टेम्परेचर क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। भाई इतनी सारी चीजें ऊपर से रखी हुई हैं, ठीक है, और आप अंदर ही अंदर जाते जा रहे हो कि वहां पे कोई हवा का कोई स्रोत नहीं, कोई आने जाने का कोई तरीका नहीं है, तो वहां पे क्या होगा, टेम्परेचर इंक्रीज करेगा। टेम्परेचर इंक्रीज करेगा तभी तो अंदर का जो मटेरियल होता है वो पिघल जाता है और क्या बन जाता है, मैग्मा, और वो मैग्मा क्या करता है, बाहर फटता है इस तरह से। तो तभी तो भाई पता चला ना कि टेम्परेचर इंक्रीज है, मतलब टेम्परेचर बढ़ रहा है। दूसरी चीज है प्रेशर यानी कि दबाव। दबाव क्या करेगा, दबाव भी इंक्रीज करेगा। क्यों इंक्रीज करेगा भाई, आप इतनी अंदर जा रहे हो गहराई में और आपके ऊपर चारों तरफ से कभी इधर से कुछ जो है मिनरल्स हैं, इधर से पत्थर हैं, इधर से चट्टाने हैं, तो हर चीज का प्रेशर होगा ना। तो increase of temperature and pressure. अगर यहाँ पे डी ऑप्शन में यहां पर फॉल की जगह क्या लिखा होता है, इंक्रीज लिखा होता, तो आपका डी ऑप्शन भी सही होता है और ए ऑप्शन भी सही होता है, लेकिन फिलहाल में जो डी ऑप्शन है वो गलत है। इसका सही आंसर क्या होगा आपका, ए ऑप्शन, यानी कि गहराई के साथ तापमान इंक्रीज करेगा, तो ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है गाइस आपका गंगा सागर मेला। गंगा सागर मेला जो है ये कहाँ पे पड़ता, कौन से राज्य में इसको मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल या महाराष्ट्र। जल्दी से इसका आंसर देने की कोशिश कीजिए कि आपका गंगा सागर मेला जो है कौन से राज्य में पड़ता है। देखो मेलों से संबंधित प्रश्न ना बच्चों हर एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, तो एक मेलों से संबंधित आपके पास एक सूची होनी चाहिए और वो सूची देने का काम मैं ही करूंगा, अभी इसके जस्ट बाद दूंगा आपको। फिलहाल आप इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए कि गंगा सागर मेला जो है ये आपका कहाँ पे पड़ता है। और बिल्कुल भाई जो है इसको अगर आप शेयर और लाइक करते रहेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। और दूसरी चीज है कि सिक्स, बिल्कुल सही 6.5 डिग्री हर किलोमीटर पर बढ़ जाता है, बिल्कुल सही आपने बताया स्नेहा। ओके, तो यहाँ पे बच्चों ने कहा है उत्तर प्रदेश, मापिया ने कहा है सी होगा यानी वेस्ट बंगाल होगा। ओके, राहुल गौतम ने कहा वेस्ट बंगाल, मुकेश ने कहा वेस्ट बंगाल। ओके, चलिए बहुत अच्छे बच्चों, इसका सही आंसर क्या होगा आपका? वेस्ट बंगाल। इसका सही आंसर क्या होगा? वेस्ट बंगाल होगा, यानी कि गंगा सागर मेला आपका कहाँ पे बनता है? वेस्ट बंगाल में बनाया जाता है। ये जो गंगा सागर मेला होता है ये आपका जनवरी में मकर संक्रांति के समय, जब मकर संक्रांति आने वाली होती है और उसके समय में ये गंगा सागर मेला आपका आयोजन इसका किया जाता है। ठीक है, इसके अलावा देखिए यहाँ पर जो है ये आपकी कुछ लिस्ट है, तो आप इसको देख सकते हो। एक बार मैं अपने आप को हाइड कर लेता हूं ताकि आप इस लिस्ट को आराम से देख सकें। बाकी इसके अलावा मैं इस लेक्चर की जो पीडीएफ है वो थोड़ी देर बाद आपको इस सेशन के बाद आपको मिल जाएगी, तो आप बिल्कुल आके उसको एक बार यहाँ पे डाउनलोड कर लीजिएगा, ताकि आपको ये जो लिस्ट है, जो इससे पहले वाली लिस्ट थी एक मिनरल्स वाली और ये वाली भी, ये चीज़ें आपको लेक्चर के साथ पूरी तरह से मिल जाएं। तो यहाँ पर ये लिस्ट है, आप इसको देख सकते हो, और ये है दूसरी लिस्ट। तो आप इसको एक बार पॉज करके और आप इनका स्क्रीनशॉट्स गाइस ले लीजिएगा। मैंने आपको 10-10 सेकंड के लिए इनको दिखा दिया है, तो आप इनका स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा। अब हम आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, चलिए अगला है the core of the earth is also known as dash. भाई पृथ्वी की जो सबसे अंदरूनी परत होती है उसको किस रूप से जाना जाता है? ऑप्शंस हैं लिथोस्फेयर यानी स्थलमंडल, मीजोस्फेयर, बैरिस्फेयर या सेंट्रोस्फेयर। देखिए <clears throat> ध्यान से सुनिएगा, हमारी जो अंदरूनी संरचना होती है, जो इंटीरियर स्ट्रक्चर होता है ना, इंटीरियर स्ट्रक्चर दो प्रकार से डिवाइडेड होता है। कैसे कैसे? एक होता है केमिकल बेस यानी कि रासायनिक तौर पर, और एक होता है फिजिकल बेस। जो रासायनिक बेस होता है वो क्या होता है? वो होता है जैसे सियाल, ठीक है, सीमा, नीफे, ठीक है। और जो आपका फिजिकल बेस होता है वो कौन कौन सा होता है? वो होता है आपका लिथोस्फीयर, ठीक है। इसके बाद आता है आपका एस्थेनोस्फीयर, एक परत होती है एस्थेनोस्फीयर। फिर एस्थेनोस्फीयर का ही छोटा सा भाग होता है आपका मीजोस्फीयर, ठीक है, मीजोस्फीयर भी होता है। मीजोस्फीयर वैसे वायुमंडल में भी पाया जाता है, लेकिन मीजोस्फीयर एक छोटी सी परत आपकी अंदरूनी संरचना में भी होती है। इसी प्रकार जो सबसे अंदरूनी भाग होता है उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं बैरीस्फीयर। तो सबसे जो अंदरूनी भाग है, जो कोर जिसको हम कहते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं? कोर, जिसमें आपका नीफे पाया जाता है और जिसको हम बैरीस्फीयर कहते हैं। तो इसका सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन, यानी कि बैरीस्फीयर। तो interior structure of the earth को हम दो भागों में बांटते हैं, एक होता है केमिकल, एक होता है फिजिकल। जो केमिकल होता है सियाल, सीमा और निफे, और फिजिकल होता है आपका लिथोस्फीयर। लिथोस्फीयर आपके किसको कहते हैं? लिथोस्फीयर कहते हैं आपके क्रस्ट को, यानी भूपर्पटी को, ठीक है। उसके बाद एस्थेनोस्फीयर और मेसोस्फीयर किसको कहते हैं? मेंटल, ठीक है, मेंटल को कहते हैं भाई। और बैरीस्फीयर किसको कहते हैं? ये कहते हैं आपके कोर को। तो इस बात को आप सब ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अगली बात करते हैं, marbles are formed due to change in. भाई मार्बल जो होता है, मार्बल में परिवर्तन के कारण, डैश में परिवर्तन के कारण मार्बल बनता है। ऑप्शंस हैं क्ले, लाइमस्टोन, सैंडस्टोन या ग्रेनाइट। अब इस चीज को समझने के लिए आप एक बार जरा यहाँ पे वॉल्केनिक इरप्शन का तरीका समझिएगा कि वॉल्केनोज में होता क्या है। देखो क्या होता है कि मान लो ये हमारी धरती है, ठीक है, ये हमारी धरती है और धरती के अंदर ये चल रही है गुड़गुड़। कैसी गुड़गुड़ चल रही है भाई? धरती के अंदर प्रेशर और टेम्परेचर के कारण जो आसपास के मिनरल चट्टाने वो क्या होने लगी? पिघलने लगी। पिघलने लगी तो सारा का सारा क्या बन गया? लिक्विड बन गया। अब वो लिक्विड बन गया तो उसमें क्या हुआ? प्रेशर बना, ठीक है। वो प्रेशर क्या करने लगा? फूटने लगा। जब वो प्रेशर फूटने के लिए ऊपर आया तो उसने यहाँ पे एक चट्टान, एक दरार बनाई और इस तरह से ये प्रेशर फूट गया। और यहाँ पे क्या बन गया? यहाँ पे बन गया एक ज्वालामुखी। ये इस तरह से ज्वालामुखी बन गया जिसमें से ये प्रेशर इस तरह से फूटने लगा। अब क्या होता है? अब होता ये है कि ये जो लावा है, ये जो बाहर आया ये क्या है? लावा। ये जो बाहर आया ये लावा है। जो अंदर की तरफ रह गया वो क्या है? मैग्मा। जो अंदर मैग्मा रह गया और अंदर ही ठंडा हो गया, जब मैग्मा अंदर ही ठंडा हो जाता है तो उससे कौन सी चट्टान बनती है? उससे बनती है आपकी ग्रेनाइट। और जो लावा ठंडा होता है तो उससे क्या बनता है? उससे बनता है आपका बसाल्ट। दोनों ही इग्नियस रॉक्स होते हैं लेकिन अलग-अलग नाम है। जो लावा से बनता है वो बसाल्ट, जो मैग्मा से बनता है वो क्या है आपका ग्रेनाइट। अब ग्रेनाइट जो बना है यहाँ पर, इस ग्रेनाइट को इस, इस ग्रेनाइट को जब हम निकालते हैं धरती के अंदर खदाई करके इसको निकालते हैं, उस ग्रेनाइट के ऊपर जब हम फिजिकल और केमिकल प्रोसेस चलाते हैं तब आपका क्या बनता है? तब आपका बनता है मार्बल। तो इसका सही आंसर आपका क्या हो जाएगा गाइस? मार्बल हो जाएगा। बाकी के जितने हैं यहाँ पे, जैसे लाइमस्टोन, सैंडस्टोन और ये जो चिकनी मिट्टी है, ये सभी आपके सेडिमेंट्री रॉक्स थे। ये सभी आपकी क्या थी? अवसादी चट्टाने थी। तो वो तो अपने आप ही आंसर खत्म हो गया। तो आपके आंसर क्या बचा यहाँ पे? बचा आपका ग्रेनाइट, यानी कि डी ऑप्शन। क्लियर है? तो डी ऑप्शन सही होगा गाइस, इसका सही आंसर क्या होगा आपका? ग्रेनाइट। ये प्रोसेस होता है, मैग्मा से बनता है ग्रेनाइट, लावा से बनता है बसाल्ट। ठीक है, चलिए अगला है the Kovda nuclear park project is proposed to be set up in which state? Kovda परमुणा परमा सॉरी परमाणु पार्क परियोजना किस राज्य में स्थापित करने का प्रस्ताव रखा गया था? ऑप्शंस हैं राजस्थान, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक। ये थोड़ा सा आपके करंट से रिलेटेड हो जाएगा तो उसको बताइएगा। बच्चे हाँ, अर्पणा सिन्हा बिल्कुल सही। मार्बल जो होते हैं वो मेटामॉर्फिक, मैंने यही तो कहा ग्रेनाइट को निकालते हैं और ग्रेनाइट के ऊपर केमिकल और फिजिकल प्रोसेस करते हैं तो उससे आपका मेटामॉर्फिक रॉक बनता है जिसको हम मार्बल कहते हैं। ठीक है, तो गैब्रू, बसाल्ट और ग्रेनाइट ये तीन प्रकार की रॉक्स होती हैं जो आपकी इग्नियस होती हैं। सैंडस्टोन और आपका जो लाइमस्टोन वगैरह ये सब होता है, ये आपका क्या होता है, ये आपका होता है स्लेट, ये सब आपका क्या होता है, ये होता है सेडिमेंट्री रॉक्स। फॉसिल भी सेडिमेंट्री रॉक्स में आते हैं, कोल भी सेडिमेंट्री रॉक्स में आता है, और फाइनली आपका जो आता है मार्बल्स और अन्य चीजें जो उनसे बनाई जाती हैं वो आती हैं आपकी मेटामॉर्फिक रॉक्स में। चलिए ओके, मितेश ने सी बताया, स्वर्णाचार्य ने सी बताया, ओके, मनीष राणा ने कहा है बी होगा, बंटी कुमार का कहना है डी यानी कि कर्नाटक होगा, प्रियंका ने कहा है सी होगा। बच्चों इसका सही आंसर होगा क्या? आंध्र प्रदेश। इसका सही आंसर क्या होगा? आंध्र प्रदेश। और ये योजना जो है ये कोवडा न्यूक्लियर पार्क प्रोजेक्ट ये आंध्र प्रदेश के लिए आयोजित किया गया है, अभी ये प्रोसेस में है। अगला भाई, अगला क्वेश्चन है आपका आईटीसीजेड। भाई आईटीसीजेड जो होता है इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, मुझे बस आप इतना बता दीजिए, ठीक है। इतना मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में बता देता हूं। देखिए ये आपकी धरती है, थोड़ी सी पतली हो गई कोई बात नहीं। यहाँ पे आपका इक्वेटर है, ये जीरो डिग्री इक्वेटर है और ये आपकी इक्वेटर लाइन है। इक्वेटर लाइन पे आपकी क्या बनती है, एक प्रेशर बेल्ट बनती है, ठीक है। इक्वेटर से पांच से दस डिग्री ऊपर और नीचे यहाँ पर एक प्रेशर बेल्ट बनती है। इस प्रेशर बेल्ट का नाम क्या होता है, इसका नाम होता है इक्वेटोरियल लो। इसको क्या कहते हैं, इक्वेटोरियल लो। क्यों कहते हैं, क्योंकि एक तो भूमध्य है इसलिए इक्वेटोरियल, और यहाँ पर लो प्रेशर बनता है इसलिए इसको क्या कहते हैं, इक्वेटोरियल लो कहते हैं। इसका एक नाम होता है, वो होता है आईटीसीजेड। तो आईटीसीजेड की फुल फॉर्म क्या होती है वो जरा मुझे आप जल्दी से यहाँ पे बता दीजिए। What is the full form of ITCZ? तो बच्चों ने जवाब दिया यहाँ पे, अर्पणा ने कहा बी होगा, अंजलि आरव ने, मोनी ने और इसके अलावा जो है दिव्या ने डी बताया, प्रसन्नजीत ने बी बताया, प्रियंका ने बी बताया, रिजू ने बी बताया, बंटी ने डी बताया, स्वर्णाचार्य ने डी बताया। ओके गाइस, इसका सही आंसर आपका क्या होगा, बी ऑप्शन, यानी कि inter tropical convergence zone. International नहीं होगा, क्या होगा? इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन होगा। और ये वही आईटीसीजेड होती है जिसके कारण आपका जो है, जो प्रेशर बेल्ट कहलाती है, जो प्रेशर बेल्ट शिफ्ट होती है, तो शिफ्टिंग के कारण काफी भारत के मानसून पे और हवाओं पे प्रभाव पड़ता है। तो इसके बारे में आपको किस दिन एक अच्छा सा लेक्चर लेकर आऊंगा जिसमें हम हर चीज, हर प्रेशर बेल्ट को डिस्कस करेंगे। फिलहाल इसको जान लीजिए, इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, आईटीसीजेड, और ये आपके जीरो डिग्री से पांच से दस डिग्री ऊपर और पांच से दस डिग्री नीचे तक ये पाई जाती है। अगला है, what is the name given to the wind blowings from subtropical high pressure region to the equator? उष्णकटिबंधीय उच्च दबाव क्षेत्रों से भूमध्य रेखा तक बहने वाली हवाओं को क्या नाम दिया जाता है? अब इसको समझिए भाई, आपकी जो साढ़े तेईस डिग्री उत्तर होती है, या तो साढ़े तेईस डिग्री उत्तर या साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण, ठीक है, साढ़े तेईस डिग्री उत्तर या साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण, और ये बीच में होती है आपकी जीरो डिग्री इक्वेटर। अब क्या होता है कि साढ़े तेईस उत्तर के भी पांच डिग्री ऊपर पांच डिग्री नीचे, और साढ़े तेईस दक्षिण के भी पांच डिग्री ऊपर पांच डिग्री नीचे, एक प्रेशर बेल्ट बनती है जिसका नाम होता है सब ट्रॉपिकल हाई। क्या नाम होता है? सब ट्रॉपिकल हाई। और आपको पता है कि जो हवा चलती है वो हाई से लो चलती है, तो लो कहाँ पे है? लो है आपका इक्वेटर पे। तो हवा कैसे जा रही होगी? हवा जा रही होगी सब ट्रॉपिकल से लो की तरफ। लेकिन ये कैसे जाएगी? ये ऐसे जाएगी, ये ऐसे जाएगी, ये ऐसे जाएगी, ये ऐसे, और नीचे जो जाएगी ये कैसे जाएगी? ये ऐसे जाएगी, ये लेफ्ट की तरफ गिरती हुई जाएगी। इन हवाओं के बारे में पूछ रहा है कि इन हवाओं को क्या नाम दिया जाता है, तो जल्दी से मुझे जरा एक बार कमेंट में लिख के बता दीजिए कि इन हवाओं को क्या नाम दिया जाता है। ओके, बच्चों ने यहाँ पे जवाब दिया है, अंजलि आरव ने कहा है ए होगा, वेस्टर्लीज होगा। बंटी कुमार ने कहा है बी होगा, यानी ट्रॉपिकल ईस्टर्लीज होगा। और बी या ए, बी या ए, ज्यादातर बच्चे बी या ए में फंसे हुए हैं। और ओके, तो बच्चों यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा, और बहुत ही दुखद खबर है आप लोगों के लिए कि आप लोगों का आंसर गलत है। इसका सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? ट्रेड विंड्स। आपकी trade winds sub tropical high से लो, इक्वेटोरियल लो की तरफ जाती है। याद रखो, इक्वेटो सब ट्रॉपिकल हाई से इक्वेटोरियल लो कौन सी जाती है? आपकी ट्रेड विंड्स, यानी कि वाणिज्य पवनें। इसके बाद जो आपकी वेस्टर्लीज जाती हैं बच्चों, ये याद रखिए आपकी सब ट्रॉपिकल हाई से ये जाती हैं आपके टेम्परेट लो की तरफ, यानी कि साढ़े तेईस से साढ़े छियासठ की तरफ। और ट्रॉपिकल ईस्टर्लीज के बारे में बात करें तो ट्रॉपिकल ईस्टर्लीज या हाई एल्टीट्यूड ईस्टर्लीज, ये आपकी कहाँ पे चलती हैं? ये आपकी चलती हैं साढ़े छियासठ, यानी कि टेम्परेट लो और पोलर हाई के बीच में आपकी ईस्टर्लीज चलती हैं। तो आपकी ट्रेड विंड जो होगा वो इसका सही आंसर होगा, यानी कि डी ऑप्शन। ठीक है, चलिए अगला बताइए, which of the following river flows through a rift valley. निम्नलिखित में से कौन सी नदी रिफ्ट वैली से होकर बहती है? गंगा, नर्मदा, ब्रह्मपुत्र, कृष्णा। देखिए रिफ्ट वैली के बारे में बात करें तो हमारा जो ये भारत है, हमारे भारत में भाई रिफ्ट वैली ये पूरा जो क्षेत्र है आपका मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ और ये जो दक्कन पठार वाला क्षेत्र है जहाँ पे आपकी विंध्या और आपकी सतपुरा पाई जाती है, तो इसके बीच में जो ये क्षेत्र पड़ता है इसको हम क्या कहते हैं? रिफ्ट वैली कहते हैं। ये रिफ्ट वैली कहलाती है। यहाँ पे चट्टानें थोड़ी सी जो होती हैं हार्ड होती हैं और बाकी दो चट्टानों के बीच का ये क्षेत्र कहलाता है, तो उसको रिफ्ट वैली कहते हैं। तो रिफ्ट वैली में आपकी कौन सी नदी बहती है भाई? आपको पता ही चल गया होगा, विंध्या और सतपुरा। और यहाँ पे आपकी जो है इन सभी नदियों में से अगर देखा जाए तो कौन सी नदी बहती है? वो बहती है आपकी नर्मदा। तो आपकी नर्मदा हुई, आपकी ताप्ती हुई, आपकी माही नदी हुई, आपकी जो है यहाँ पर लूनी नदी हुई, ये सब आपकी कहाँ पे बहती हैं? आपकी रिफ्ट वैली में ये बहती हैं। तो इसका सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि नर्मदा। ठीक है, चलिए अगली है, where is the Maikal range situated. Maikal श्रेणी कहां पर स्थित है? ऑप्शंस हैं राजस्थान, जम्मू कश्मीर, छत्तीसगढ़, तमिलनाडु। मैकाल रेंज जल्दी से बताइए, मैकाल रेंज जो पार्ट होता है, याद रखिएगा ये पार्ट होता है सतपुरा का। ये किसका पार्ट होता है? सतपुरा का पार्ट होता है। अब आंसर दे दीजिए कि ये कहां पर बहेगी, क्योंकि इसके हिसाब से, सतपुरा के हिसाब से मुझे तो पता ही है कि सतपुरा कहां पे पड़ेगा, जल्दी जल्दी से बता दीजिए। बिल्कुल माही नदी भी, ठीक है। तो सतपुरा आपका कहां पर पड़ेगा? सतपुरा पड़ेगा आपका छत्तीसगढ़ में। कहां पर पड़ेगा गाइस? छत्तीसगढ़ में पड़ेगा। तो इसलिए इसका सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन हो जाएगा। राजस्थान में अरावली आती है, जम्मू कश्मीर में आपकी हिमालय और तमिलनाडु में आपका आ जाता है ईस्टर्न घाट और नीलगिरी पर्वत श्रृंखला। ठीक है, अगला है Strait of Gibraltar connects which of the following. भाई जो जिब्राल्टर का स्ट्रेट, सॉरी खाड़ी नहीं होगा, यहाँ पे खाड़ी शब्द गलत लिखा है, खाड़ी नहीं होगा, यहाँ पे लिखा होना चाहिए था जल डमरू माध्य। क्या लिखा होना चाहिए था? जल डमरू माध्य। खाड़ी में और स्ट्रेट में तो बहुत जमीन आसमान का अंतर है, तो जल डमरू माध्य कहते हैं स्ट्रेट को। तो जल डमरू माध्य, जिब्राल्टर का जो जल डमरू माध्य है वो निम्नलिखित में से किस किस को जोड़ता है? ऑप्शंस हैं लाल सागर भूमध्य सागर, लाल सागर अरब सागर, अटलांटिक ओशियन यानी अटलांटिक महासागर और भूमध्य सागर, और मेडिटेरियन सी और ब्लैक सी यानी कि भूमध्य सागर और काला सागर को जोड़ता है। जल्दी से बताइए। ओके, 21 का बच्चों ने कहा है सी होगा, यानी कि अटलांटिक और मेडिटेरियन सी। ओके, मनीषा ने कहा ए होगा, यानी कि आपका रेड सी और मेडिटेरियन सी होगा। ओके, चलिए इसको देख लेते हैं। देखिए ये आपका सामने वर्ल्ड मैप है, ठीक है, आई होप सबको ये वर्ल्ड मैप दिख रहा होगा। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट स्ट्रेट्स के बारे में जल्दी जल्दी हम बात कर लेते हैं। देखिए जैसे यहाँ पर एक स्ट्रेट पाया जाता है, इसको कहते हैं पाल्क स्ट्रेट। इसको क्या कहते हैं? पाल्क स्ट्रेट कहते हैं। ये आपका यहाँ पे एक स्ट्रेट पाया जाता है सिंगापुर और मलेशिया के बीच में, इसको कहते हैं स्ट्रेट ऑफ मलाका। क्या कहते हैं? Strait of Malacca. अब एक और चीज होती है गाइस, एक होता है स्ट्रेट और एक होता है चैनल। एक होता है स्ट्रेट, एक होता है चैनल। स्ट्रेट और चैनल में बस इतना फर्क होता है कि स्ट्रेट नैरो होता है यानी थोड़ा सा बारीक होता है, चैनल थोड़ा वाइड होता है, बस इतना फर्क होता है और कोई फर्क नहीं होता। इसीलिए यहाँ पर ध्यान रखिए कि यहाँ पर ये जो आपका इंग्लैंड यानी यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस है, इन दोनों के बीच में आपका क्या पाया जाता है, इंग्लिश चैनल पाया जाता है। और इससे पीछे यहाँ पर आपकी पाई जाती है डोवर स्ट्रेट। यहाँ पर क्या पाई जाती है, डोवर स्ट्रेट पाई जाती है। इसी प्रकार यहाँ पर देखिए ये आपका जो चैनल है इसका नाम क्या है, इसका नाम है मोज़ाम्बिक चैनल। इसका नाम क्या है, मोज़ाम्बिक चैनल। ये मोज़ाम्बिक चैनल है। और जो आपकी स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर है ये आपकी कहां पर पाई जाती है, ये आपकी पाई जाती है यहां पर, और इसको कहते हैं स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर। क्या कहते हैं, जिब्राल्टर की स्ट्रेट कहते हैं। ये जो है आपका, ये आपका पड़ता है यहाँ पे स्पेन, और ये नीचे पड़ता है आपका मोरक्को। तो स्पेन और मोरक्को को ये अलग करता है और अटलांटिक सागर और भूमध्य सागर को ये जोड़ देता है। ठीक है, तो इन दोनों को जोड़ता है। अच्छा, एक बच्चे ने कहा कि भूमध्य सागर और लाल सागर, बच्चे इन दोनों को जो जोड़ता है वो होती है आपकी सुएज कैनाल। वो कौन सी होती है, सुएज कैनाल होती है। इस चीज को भी आप सब ध्यान रखिएगा। मिस्टर गोडवा, ओके, आ, तो बच्चे आपका जो अभी तक एग्जाम है वो अगस्त में ही है, अभी तक उसका कोई नोटिफिकेशन नहीं आया। तो जब तक नोटिफिकेशन नहीं आता तो हम तो 100% मान के चल रहे हैं कि पेपर आपका 17 अगस्त को CHSL का जो है पहला प्री जो है जो रहा था वो हो जाएगा। ठीक है, तो अभी तो यही चीज है। चलिए आगे बात करते हैं। तो मेरे हिसाब से ये चीज आप सबको क्लियर हुई होगी कि चैनल क्या होता है और स्ट्रेट क्या होता है, और ये कुछ डिफरेंट स्ट्रेट्स हैं जो हमारे हमारी दुनिया में अक्सर आपसे पूछे जाते हैं। स्ट्रेट ऑफ पाल्क स्ट्रेट को ध्यान रखिएगा, और ये आपका पड़ता है कहाँ पे, ये आपका पड़ता है गाइज आपका आ, ये पड़ता है आपका इंडिया और श्रीलंका के बीच में। तो ये था गाइज आज का सेशन। सो आई होप आज का सेशन सबको पसंद आया होगा और आज के क्वेश्चंस आप सबको पसंद आए होंगे। इनको रिवाइज कीजिएगा, ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं and could be asked in your exams, in your CHSL, in your CPO exam. तो इनको ज़रूर एक बार देख लीजिएगा। और बिल्कुल गाइस जाने से पहले आप लोगों को बताना चाहूँगा कि ये हमारा जो है यहाँ पर शेड्यूल है, इसको आप देख सकते हो। मैं आपसे मिलता हूँ, मेरा नाम समीर सिंघल है। जो बच्चे पहली बार जुड़े हों, मेरा नाम समीर सिंघल है। मैं SSC Adda247 पर general studies पढ़ाता हूँ। डेढ़ बजे पढ़ाते हैं, डेढ़ बजे पढ़ाता हूँ एफ कैट और CDS के लिए। और दूसरा चार बजे जो ये टाइमिंग है इसमें हम बात करते हैं एसएससी संबंधित सब्जेक्ट्स, एसएससी संबंधित पेपर जैसे कि CHSL, CPO और आपका CGL, इन अन्य एग्जाम्स के लिए हम यहाँ पर बात करते हैं। इसके बाद जो है आ, बात आ जाती है यहाँ पर गाइज, मेरा बैच आ रहा है CGL, CPO, CHSL और Stenographer के लिए, और इस बैच में मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ ज्योग्राफी और पॉलिटी। तो इस बैच में मेरे साथ जुड़ने के लिए आप इस बैच को अभी ज्वाइन कीजिए। स्टोर डॉट अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन पर जाइए, इस पर डिस्काउंट चल रहा है और डिस्काउंट के बाद ये बैच आपको पड़ रहा है मात्र नौ सौ उन्नीस रुपए का। डिस्काउंट कब मिलेगा? जब आप ये कोड यूज करोगे वाई टू जीरो थ्री। तो मेरा कोड, मेरा रेफरल कोड ये वाई टू जीरो थ्री यूज कीजिए, इस बैच को ज्वाइन कीजिए। पंद्रह जुलाई दो हज़ार बीस से बैच शुरू हो रहा है, तो मौका मत गवाइए। सतहत्तर परसेंट का यहाँ पर डिस्काउंट है, तो इस बैच को आप जरूर ज्वाइन कीजिए। और जाने से पहले सभी बच्चे वीडियो को लाइक कीजिएगा, ठीक है। आई होप सेशन सबको पसंद आया होगा। तो जाने से पहले वीडियो को जरूर जो है लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, सभी दोस्तों के साथ, उनसे पूछिएगा वे कितने क्वेश्चंस इसमें से कर पाते हैं, क्योंकि क्वेश्चन अच्छे थे। और दूसरा जो है भाई आ, बिल्कुल मिलते हैं कल। कल का जो सेशन रहेगा, कल का सेशन रहेगा आपका पॉलिटी बेस्ड, ठीक है। तो पॉलिटी पर कल बात करेंगे, यानी कि राज्य व्यवस्था से संबंधित कुछ क्वेश्चंस पर चर्चा करेंगे और मिक्स क्वेश्चन रहेंगे। तो कल के सेशन में मेरे साथ जरूर जुड़िएगा। और कल मिलते हैं डेढ़ बजे और शाम चार बजे। तब तक के लिए thank you all, God bless you all guys and bye guys.